हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। 69000भर्ती से जुड़े आप लोगों से मैंने निवेदन किया था कि आप लोगों के जो भी प्रश्न हों, व्यक्तिगत प्रश्न हों, उन प्रश्नों को कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए। और काफ़ी दिनों से कई ढेर सारी वीडियोस नहीं बनी थी प्रश्नों को लेकर, तो मैंने सोचा कि अब जल्दी एक दो वीडियोस लगातार बनाकर उसी में सारे प्रश्नों का जवाब दे दूं, ताकि आपकी कोई भी प्रश्न, मेरा एक ही मकसद रहता है हर बार कि आपका एक भी प्रश्न आपके अंतर्मन में ना रहे जिसका जवाब आपको कहीं भी ना मिलता हो। उसका जवाब यहाँ पर मैं अपने ज्ञानानुसार, अपने अनुभव अनुसार और जो भी मेरी क्षमता होगी उसके अनुसार मैं देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए एक एक करके बिना किसी देरी के प्रश्नों को लेना शुरू करते हैं। और आप लोगों के कमेंट्स ढेर सारे थे, अगर मैं कमेंट्स की बात करूँ तो आप लोगों को मैं दिखा दूँ तो कमेंट्स आपके तमाम हैं। यहाँ से फ़ोन नंबर कैसे होगा, कितने क्वेश्चन नंबर बढ़ेंगे, इतना नंबर रिवाइज आंसर की में क्या होगा, प्रारंभ से लेकर अंत तक आप सभी ने बहुत बहुत बधाई भी दी है, उसका बहुत बहुत आभार। देखिए ये सारी चीज़ें मेरे अकेले की बस की बात नहीं है कि मैं सभी चीज़ों, आपका साथ और आपका समर्थन ना रहा, आपका विश्वास ना रहा तो, तो ये सारी चीज़ें नहीं हो पाती। तो आप सभी के समर्थन और सभी के विश्वास के लिए मेरा तहे दिल से आप सभी को धन्यवाद। तो तमाम तरीके के प्रश्न थे, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, लॉकडाउन से रिलेटेड, कॉमन नंबर से रिलेटेड, और कई लोगों ने अपने ही आपत्तिजनक भी कमेंट किए थे। बहरहाल सबकी अपनी अपनी मानसिकता है। और टेट सर्टिफिकेट से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और डोमिसाइल से रिलेटेड है, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड है, बहुत प्रश्न है, ठीक है। तो सभी प्रश्नों का एक एक करके मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा, और मैंने सबको कॉमन प्रश्नों के अंतर्गत रख दिया है ताकि एक ऐसा प्रश्न बना लूँ ताकि जिससे प्रश्न से मैक्सिमम लोगों के मैं उत्तर दे सकूँ, ठीक है ना। चलिए तो बिना किसी देरी के प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है कि ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे होगी। देखिए ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए जो क्रियाकलाप है तमाम तरीके का, आप बीएड की भी क्रियाकलाप करते हैं, जैसे बीएड जो लोग किए होंगे उनको सारी चीज़ें पता है। कॉलेज का अलॉटमेंट, ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे होती है, आपके जितने डॉक्यूमेंट्स हैं, पहली बात तो देखिए 69000भर्ती से जुड़े जितने भी भर्ती हैं ध्यानपूर्वक सुन लीजिए। आपने जब फॉर्म भरा था, जब आपने आवेदन दिया है, तो आपकी मैक्सिमम डिटेल गवर्नमेंट के पास है। ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मैक्सिमम डिटेल गवर्नमेंट के पास है। दूसरी चीज़, एक और भी मैक्सिमम डिटेल आपकी गवर्नमेंट के पास है। कब? जब आप टीईटी की मार्कशीट लेने गए थे डाइट पर, ध्यान से सुनिएगा, जिस ज़िले के डाइट पर आपने टीईटी की मार्कशीट ली है उस ज़िले के डाइट पर आपके मैक्सिमम चीज़ें, आपके डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पर रखा गया है। याद होगा आपको, पूरा एक फाइल आपसे तैयार की गई थी, वहाँ पर लिया गया था। किस लिए? इसीलिए, वैलिडेट करने के लिए, इस आगे की भर्ती परीक्षा के लिए। वो सारी चीज़ें हो चुकी हैं, क्रियाकलाप मैक्सिमम चीज़ें, लेकिन हम लोग अभी जान नहीं रहे हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा एक फ़ाइल क्यों बनवाई गई थी, आपसे सारे डिटेल उसमें चीज़ें क्यों ली गई थी, इसीलिए।
ठीक है ना, इनडायरेक्ट वे में, ताकि हमको पता भी ना चले और हमारी मैक्सिमम चीज़ें सॉल्व होती जा रही हैं। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान रखिएगा। तो ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे होती है, सारे डॉक्यूमेंट आपके मैक्सिमम चीज़ें जब आपने आवेदन किया है तो वो मैक्सिमम चीज़ें उनके पास हैं। हाँ, अब आपको शुरू हो जाएगी ऑनलाइन काउंसलिंग में। सबसे पहला प्रोसेस होगा आपको जिला वरीयता, पचहत्तर ज़िलों की वरीयता भरना। अब आप पचहत्तर ज़िलों की वरीयता में क्या करना है, आप मोबाइल से भी भर सकते हैं, आपके पास स्मार्टफोन तो मैक्सिमम लोगों के पास है ही, है ना। आपके पास नहीं, आपके घर परिवार में पाँच सदस्य हैं, चार सदस्य हैं, तो एक स्मार्टफोन तो होगा ही, ठीक है। आजकल आधुनिक दौर जो है उसमें सबके पास एक एक स्मार्टफोन है, आप उससे अपना पचहत्तर ज़िलों की प्रेफरेंस भर सकते हैं। अगर बहुत रेड जोन में है, बहुत देखिए आने वाले समय में अभी समय है, इन सारी चीज़ों के लिए भी समय है, हालाँकि सरकार इसमें तीव्रता दिखाए तो जल्दी भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात होगी। दूसरी बात कि ऑनलाइन काउंसलिंग के अंतर्गत यही आप सबसे पहले पचहत्तर ज़िलों का बस प्रेफरेंस भरेंगे। जैसे ही आप फॉर्म ओपन करेंगे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर और कैप्चा कोड डाल के, तो मैक्सिमम चीज़ें पहले ऑटो फील्ड आएंगी। क्यों? क्योंकि आपने आवेदन के समय भर दिया है। बस पचहत्तर ज़िलों की वरीयता और आपके मार्क्स वहाँ पर डिटेल देने पड़ेंगे सुपर टी टी के। फिर वरीयता आप दे दीजिए पचहत्तर ज़िलों की और वो सबमिट कर दीजिए। इसके बाद अगला स्टेप क्या होगा कि आपको ज़िला अलॉट हो जाएगा कि पार्टिकुलर ज़िले में आपको मिल गया है आपके मेरिट के अनुसार। उस ज़िले के डाइट पर आपको काउंसलिंग की प्रोसेस, यहाँ पर ध्यान सुनिए, यही काउंसलिंग प्रोसेस होती है। तो वो देखिए लॉकडाउन की स्थितियाँ अगर बढ़ती हैं संभवतः तो सरकार ऑनलाइन इस पर क्रियाकलाप कर सकती है, जिस प्रकार शिक्षा मंत्री का बयान आया है। मैं एक एक बातों को बहुत स्ट्रिक्टली लिंक करता चल रहा हूँ ताकि आपको औच पौच ना हो, एक एक के बाद एक बातें हों। तो ऑनलाइन काउंसलिंग क्या होगी कि आपके डॉक्यूमेंट्स जैसे बीएड की अगर आपने की हो या कोई भी एग्ज़ाम प्रेफर किया हो जिसमें आपने एडमिशन लिया हो, तो ऑनलाइन सारी क्रियाकलाप हो जाती हैं। अब तो डीएलएड की भी वैसे ही सारी चीज़ें काउंसलिंग हो जाती है ना, ऑनलाइन ही सारी चीज़ें। तो डॉक्यूमेंट आपके स्कैन कर करके स्कैनर से वो अपलोड हो जाएंगे। कैफ़े मैक्सिमम जगह देखिए ग्रीन जोन में और हर जगह कैफ़े तो ओपन होने लगे हैं, तो उसके लेकर परेशानी वाली बात नहीं है। और जिनके पास देखिए मैक्सिमम अब दूसरा है प्रश्न आ जाता है कि मेरे डॉक्यूमेंट ऑनलाइन नहीं है, तब क्या करें हम? देखिए ऑनलाइन आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो इस चीज़ का वेट करिए। भाई शासन स्तर पर ऑनलाइन क्रियाकलाप काउंसलिंग कराने की एक मंशा रखी गई है। अगर देखिए मंशा रखी जाने का मतलब है उनको ये भी पता होगा कि मैक्सिमम उत्तर प्रदेश में ग्रामीण आंचल है, लॉकडाउन जब से लगा है तब से बड़े महानगरों बड़े शहरों से लोग पलायन करके अपने ग्रामीण क्षेत्रों की तरफ जा चुके हैं, अपने गाँव में जाकर रह रहे हैं। लॉकडाउन में कई लोग कई अन्य ज़िलों में या अन्य राज्यों में फंसे हुए हैं जो इस भर्ती प्रक्रिया में सम्मिलित हैं। तो सरकार को ये सभी चीज़ें पता है, ठीक है ना। हम लोगों को अति हतोत्साहित या बहुत ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता ही नहीं, क्योंकि सरकार ये सारी चीज़ें जानती है, क्योंकि सरकार ये कंडक्ट करा रही है ना, उनके अनभिज्ञ तो नहीं होंगे। दूसरी बात, तो जब सरकार ये सारी चीज़ें करेगी तो वो अपने अनुसार सारे लॉकडाउन की स्थितियाँ या आपके शहर में, आपके ग्रामीण अंचल में ये फॉर्म जो भरे जाते हैं उनकी दुकानें खोलने की पूरी कोशिश रहेगी, सरकार अपने हिसाब से क्रियाकलाप भी करेगी। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं कि टीटी की मार्कशीट डाइट से नहीं लिया। देखिए अब ये तो आपकी गलती है क्योंकि बहुत अच्छा समय मिला था सबको जिन्होंने मार्कशीट नहीं ली है। अब क्या कर सकते हैं उसके लिए अब आपको ये लॉकडाउन की स्थितियों का पालन करना ही पड़ेगा। उसके बाद सरकार अपने हिसाब से क्रियाकलाप करेगी, चाहे ऑनलाइन आपको इशू करा दे, चाहे जो भी तरीके से, लेकिन आपको वो मार्कशीट वहाँ पे अवेलेबल करना ही पड़ेगा। बिना मार्कशीट के तो कुछ होने वाला नहीं है। ये डॉक्यूमेंटेशन के समय आपका यूज़ होगा, जब आप ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे, वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट का होगा, वहाँ पर यूज़ होगा, ठीक है। तो अभी तक तो अभी फ़िलहाल 75 जिलों के प्रेफरेंस और ये क्रियाकलाप में अभी आपको इसकी ज़रूरत भी नहीं है, बस वरीयता भी देनी है। बाकी इसके लिए सरकार तय रहेगी, क्योंकि एक दो लोग की तो बात रहेगी, जब नहीं लिए होंगे तो कम से कम पाँच से दस परसेंट भी लोग ऐसे हैं, मेरे कमेंट सेक्शन में लोगों ने तमाम कमेंट किए हैं जिसमें मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोग होंगे। दूसरी बात, लॉकडाउन में फंसे हैं तो सीधी सी बात है, पहले जवाब दे दी मैंने, लॉकडाउन में फंसे हैं तो सरकार उसका निराकरण बिना किए हुए इस भर्ती प्रक्रिया को आगे नहीं बढ़ा। क्यों? शहर के मान लीजिए चालीस से पचास फ़ीसदी लोग होंगे इस भर्ती प्रक्रिया, बाकी के पचास परसेंट तो ग्रामीण अंचलों में अपने गाँव की तरफ पलायन कर चुके हैं ना, तो पचास परसेंट लोगों लोगों को लेकर तो भर्ती प्रक्रिया करेगी नहीं। जब तक पूरे पूरे कैंडिडेट नहीं सम्मिलित होंगे तब तक भर्ती प्रक्रिया एक भी सिंगल कैंडिडेट छूटना नहीं चाहिए। सरकार की यह सबसे बड़ी प्राथमिकता रहेगी, सर्वोपरि रहेगी, ठीक है। तो इसको लेकर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात, अभी इस पर बात थोड़ा करूँगा, टेट वैलिडिटी समान। हाँ, एक मित्र ने प्रश्न किया था तो मुझे लगा कि ये आम जनमानस का प्रश्न हो सकता है। उन्होंने प्रश्न किया था कि सर फॉर्म भरते समय मेरी टेट की वैलिडिटी थी, अब टीटी मई में मई टीटी जो है मेरी मार्कशीट मई 2019 में वैलिडिटी उसकी समाप्त हो गई है। तो एक बात इसमें सुन, जब फॉर्म आपने भरा था तो टेट की वैलिडिटी थी तो आपने अप्लाई किया था, तो उसको लेकर प्रश्न, देखिए कई लोग इसी को लेकर परेशान हैं। जब आपने फॉर्म भरा था तो उस समय जितनी चीज़ें डॉक्यूमेंट हैं आपके पास तो ही आप वैलिड माने जाएंगे, तभी तो आप फॉर्म भरे थे। अगर उसके पहले ही वो वैलिडेट नहीं होता तो फिर आप फॉर्म ही नहीं भरते। ये बात पता है ना आप लोगों को, तो परेशान होने की आवश्यकता ही नहीं है। आप जब वैलिडेट थे तो आपने फॉर्म भरा था और तब आप वैलिडेट हैं, चाहे भर्ती प्रक्रिया आज हो चाहे छः महीने बाद, अब डेढ़ साल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। उस समय आप वैलिड थे तो अभी भी वैलिड रहेंगे। संशोधित उत्तर कुंजी कॉमन अंक, देखिए इस पर और सेफगुणांक पर एक बात मैं कहना चाहूँगा एकदम स्पष्ट तरीके से। संशोधित उत्तर कुंजी में मैंने एकदम स्पष्ट बोला है कि किन किन प्रश्नों पर उत्तर नंबर बढ़ेंगे, ठीक है ना। लेकिन आप लोगों के मैक्सिमम जो कमेंट आए हैं संशोधित उत्तर कुंजी को लेकर मैक्सिमम कमेंट आए हैं, तो इसके लिए मैं एक ही बात बोलूँगा कि अभी इसके बाद आ, मैं कोशिश करूँगा वीडियो बनाने की जिसमें पूरा मैं प्रश्न पत्र फिर से क्रियाकलाप करूँगा, जिनको भी पुनः एक बार देख लीजिएगा।
सारी चीज़ें दोबारा से आपके जहन में न्यू हो जाएंगे, सारे प्रोसेस आपके क्लियर हो जाएंगे कि किन किन प्रश्नों पर क्या क्या अंक है, कैसे ऑप्शंस थे। पुनः पूरे डेढ़ सौ प्रश्नों का एक वीडियो मैं लेकर आऊँगा, उसको लेकर परेशान मत होइएगा। और संशोधित उत्तर कुंजी पर भी पूरी गंभीर चर्चा करेंगे, कितने अंक बढ़ सकते हैं मेरी तरफ से, जितना मैं सॉलिड जानता हूँ, जितना मैंने बार बार बोला है आप लोगों से। सेफ मेरिट पर वीडियो चाहिए, कई लोग इस पर भी कमेंट कर रहे थे। एक बात इस पर मैं बोलना चाहूँगा, हालांकि मैं इस पर बना दूंगा, आप बहुत बड़ी बात नहीं है, आप लोगों के लिए सारे क्रियाकलाप हैं, आप लोगों की मांग पर ही मैंने पचहत्तर जिलों का वीडियो बनाया था, है ना, सत्रह मंडलों के ऊपर पूरा वीडियो बनाया था। मेहनत मेरी थी अकेले और आप लोगों का प्यार था, इस वजह से सारे क्रियाकलाप हो पाए थे। लेकिन देखिए, कई लोग इस पर भी मेरिट बनाना शुरू भी कर चुके हैं, गुणांक आपको देखने को मिल रहा होगा, आप लोग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स भी कर रहे होंगे, वीडियो देख भी रहे होंगे। गुणांक का अभिप्राय कुछ भी नहीं है, एक बात याद रखिएगा, अगर आप रिजर्व कैटेगरी में हैं, नब्बे नंबर ले आए हैं, नब्बे नंबर पर स्टैंडर्ड हैं, तो आप इस भर्ती प्रक्रिया में बहुत ही मजबूती से बने हुए हैं। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल कैटेगरी हैं और आपके सत्तानवे नंबर हैं, तो आप इस भर्ती प्रक्रिया में बहुत मजबूत स्थिति से बने हुए हैं। मुझे व्यूज़ पाने के लिए मैं वीडियोस नहीं बनाता हूँ, मैं बार बार बोल चुका हूँ। व्यूज़ जिसको पाना है वो तमाम तरीके की वीडियोस बना रहा है, सेफ गुणांक की वीडियो बना रहा है, कोई मंथली इनकम की वीडियो बना रहा है, कोई तमाम तरीके की वीडियो बन रही है, उससे मुझे लेना देना नहीं है। आप सभी की डिमांड होगी तो भी वीडियो बन रही है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके एक भी प्रश्न छूटे ना, मेरा इस पर तवज्जो है, मेरी इस पर फोकस्ड है और मैं इसी पर सबसे ज़्यादा कार्य करने की कोशिश करूँगा। इसके बाद आपको डेढ़ सौ प्रश्नों वाली पूरी आपकी उनहत्तर हज़ार भर्ती की जो परीक्षा हुई थी उस पर पहले मैं वीडियो बना दूंगा एकदम अच्छे से, ताकि आप पुनः सात जनवरी के बाद जो आठ जनवरी को उत्तर कुंजी जारी हुई थी उस रूप में आ जाएं अपने आप की मानसिक स्थिति। फिर उसके बाद अगला कदम संशोधित उत्तर कुंजी आ जाएगी, फिर रिजल्ट आ जाएगा, फिर आप उसी दिशा में आगे बढ़ते रहेंगे, है ना। तो सबसे पहले हमको लौटना है वापस से आठ जनवरी, और वो मैं वीडियो बना दूंगा इसके बाद, ठीक है ना। बाकी आप अपना प्यार देते रहिए, आपके प्यार की ही वजह से, आपके मोटिवेशन की वजह से हम लोग इतनी मेहनत कर पाते हैं। तो अपना प्यार बनाए रखिएगा और खुश रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा खुश रहिए और आगे बढ़ने की कोशिश करते रहिए जितनी ज़्यादा हो सके। और आपके जो भी प्रश्न हो कमेंट करते रहिए, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। Best of luck, thank you so much.